Hi guys, I am Vanshika Agrawal और आज हम पढ़ेंगे class third NCERT EVS book का chapter the plant fairy. So let's start. Last Sunday we went to a garden in the neighbourhood. पिछले रविवार हम अपने पड़ोस के बागीचे में गए थे। We played hide and seek, छुपन छुपाई एंड अंताक्षरी। हमने वहाँ पर छुपन छुपाई और अंताक्षरी खेली। आपने भी कभी ना कभी खेली होगी। We had a lot of fun. हमें वहाँ बहुत मज़ा आया। After some time Didi said let us play a new game today. फिर कुछ समय बाद दीदी ने कहा कि चलो आज एक नया गेम खेलते हैं, आज एक नया खेल खेलते हैं। We had played this game in the camp last year. हमने ये खेल पिछले साल खेला था अपने कैंप में। I will become a plant fairy. The plant fairy will call out a name of something and you all will have to touch it. फिर दीदी ने कहा कि मैं तो Plant Fairy बन जाती हूँ, मैं पौधों की परी बन जाती हूँ और जो पौधों की परी जिस चीज़ का नाम लेगी आपको उसी चीज़ को टच करना है, उसी चीज़ को छूना है। The game begin, Didi said. The plant fairy asks you to touch a plant. फिर जो गेम था, जो खेल था वो शुरू हुआ। दीदी ने कहा कि अब तुम्हें Plant Fairy कहती है एक प्लांट को टच करने के लिए, यानी जो पौधों की परी थी वो कह रही है कि आपको अब एक पौधे को टच करना है। At once all the children ran towards the plant. फिर एक बार में ही सारे बच्चे प्लांट्स की तरफ भागे उन्हें छूने के लिए। Ammu held the marigold plant. फिर जो अम्मू थी उन्होंने गेंदे का प्लांट पकड़ा, गेंदे का पौधा पकड़ा। Shabnam sat touching a jasmine plant. फिर जो शबनम थी वो जैस्मिन के प्लांट को छूते हुए बैठ गई वहीं पर। Dayaram caught hold of a neem tree and stood there. फिर जो दयाराम थे उन्होंने एक नीम ट्री यानी नीम के पेड़ को पकड़ा और वो वहाँ पर खड़े हो गए। Michael touched a mehndi bush. फिर जो माइकल थे उन्होंने एक मेहंदी की झाड़ी को पकड़ा था। Didi said very good, everyone has touched a plant, but have you notice that all the plant are different from each other. फिर दीदी ने कहा बहुत अच्छे, सभी ने एक एक पौधे को छुआ, लेकिन क्या आपने नोटिस किया कि जो सारे जो पौधे होते हैं वो एक दूसरे से अलग अलग होते हैं। Didi you are also sitting on little plant, said Shabnam. दीदी आप भी तो एक छोटे प्लांट पर बैठी हैं, ये कहा शबनम ने। Can you name the plant on which Didi was sitting. क्या आप उस प्लांट का नाम बता सकते हैं जिस पर दीदी बैठी थी? उस प्लांट का नाम था ग्रास। दीदी घास पर बैठी थी। The game started again. The plant fairy now said touch a tree with has either thick or thin trunk. फिर जो खेल था वो फिर से स्टार्ट हुआ। फिर Plant Fairy ने बोला, पौधों की परी ने बोला कि अब आपको एक पेड़ के तने को छूना है और वो मोटा या पतला कैसा भी हो सकता है।
The children ran again to touch the tree with thick or thin trunks. फिर जो बच्चे थे वो दौड़े फिर से पेड़ों के तनों को छूने के लिए। Have you seen a tree with a trunk as thick as the one shown in the picture? क्या आपने यहाँ पर जो मोटा वाला तना दिखाया जा रहा है, इतना मोटा तना देखा है कहीं? Michael found the game very interesting. फिर जो माइकल था उसे गेम बहुत अच्छा लगा। He thought how lucky the fairy was. वो सोच वो सोचने लगा कि जो फेरी है, जो परी है, वो कितनी लकी है, कितनी भाग्यशाली है। She could order everyone around. Now I want to be the plant fairy. क्योंकि वो सबको ऑर्डर देती है, सबको आदेश देती है और सब उसके आदेश का पालन करते हैं। अब मुझे भी प्लांट फेरी बनना है। सैड माइकल, ये कहा माइकल ने। The children laughed aloud, a boy fairy. फिर जो सारे बच्चे थे वो हंसे माइकल पर कि एक लड़का फेरी बनेगा, एक लड़का परी बनेगा। They were now ready to take order from the new plant fairy. फिर वो सब तैयार हो गए अपनी नई प्लांट फेरी से आदेश लेने के लिए। Michael said, get me some leaves quickly. फिर माइकल ने कहा, यानी नई प्लांट फेरी ने कहा कि आप मुझे थोड़ी लीव्स लाइए, यानी कुछ पत्तियाँ लाइए जल्दी से। But remember you are not to pluck the leaf from the plant, said Didi. लेकिन याद रखना आपको पत्तियों को प्लांट से, पौधों से नहीं तोड़ना है, ये कहा दीदी ने। The children ran to collect the leaves which were laying on the ground. फिर जो बच्चे थे वो भागे पत्तियाँ इकट्ठा करने के लिए जो ग्राउंड पर पड़ी हुई थी, यानी बगीचे में पड़ी हुई थी। अब हमारे पास है Dayaram said, I did not know that there were so many types of leaves. Dayaram ने कहा कि मुझे तो पता ही नहीं था कि इतने सारे टाइप्स की लीव्स होती हैं। Look, some are round, some are long and some are triangular. देखो, क्योंकि कुछ तो गोल हैं, कुछ बड़ी बड़ी और लंबी हैं और कुछ ट्रायंगल शेप की हैं। Ammu said they are of many many different colour as well. Some are light green and some are dark green, some are even yellow, red and purple. There is one which is green but has white patches on it. फिर अम्मू ने कहा कि ये कितने सारे कलर्स की हैं, ये इसमें अलग अलग कलर्स हैं, जैसे कुछ तो लाइट ग्रीन है, कुछ डार्क ग्रीन है और कुछ येलो यानी पीली हैं, कुछ लाल हैं, कुछ बैगनी हैं और एक ग्रीन भी है लेकिन इसके ऊपर वाइट पैचेस हैं यानी सफ़ेद धब्बे हैं। Look, even the margin of these leaves are different from each other. Some have straight margin and some uneven. Some of these margin even look like a saw, said Shabnam. फिर शबनम ने कहा कि इतना ही नहीं, इनके जो मार्जिन्स हैं वो भी अलग अलग हैं।
कुछ तो स्ट्रेट मार्जिन की हैं, कुछ के मार्जिन अनइवन हैं, right. Ammu and Shabnam shouted together. फिर अम्मू और शबनम एक साथ चिल्लाई, we also want to be the plant fairy, हमें भी प्लांट फेरी बनना है। Didi said not today, maybe the next Sunday, it is time to go home now. फिर दीदी ने कहा कि आज नहीं, आप अगले संडे बन लेना, क्योंकि ये घर जाने का टाइम है। On the way back Didi recited a poem for everyone. फिर घर जाने के रास्ते में दीदी ने सबको एक पोयम सुनाई, वो थी लीव्स। हम भी इस पोयम को पढ़ते हैं। Red, purple and even yellow, some green wet and loose. Leaves are of different kind and of different shapes and shades. Some are like the elephant's ears and some are playful like the devil. Some are torn and some are folded and some even eaten like the beetle. And in the early dawn's dark hue, you will find the flower cry tear like dew. Some are like butterflies, some like bees, some are hairy and some plain, some dry up to look thorns and some even resemble cranes. Whoosh, whoosh, scuttle and flutter, in the breeze they all do mutter. All day long they smile and play, in and in the night they sleep away. Leaves are of different kind and of different shapes and hues. So ये पोयम दीदी ने सुनाई थी। एंड नेक्स्ट जो हमारे पास है वो एक आपको एक्टिविटी दी गई है। यहाँ पर आपको एक्टिविटी दी जा रही है, ये आप कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमें क्या पूछ रहा है, look at the picture and name the thing which have pattern of leaves and flowers on them. अब आपको बताना है इस पिक्चर को देखकर कि इस पिक्चर में क्या-क्या चीज़ें हैं जिन पर फ्लावर्स या फिर पत्तियों के डिज़ाइन हैं। पहले तो आप देख सकते हैं यहाँ फ़ोटो फ्रेम पर फ्लावर की डिज़ाइन है एंड पिल्लो कवर पर भी है एंड ये कारपेट पर भी है, right. Next we have look for object which have patterns of leaves and flower on them in your house, write their names. अब आपको अपने घर में देखकर बताना है कि कौन-कौन सी चीज़ों पर पत्तियों और फूलों के पैटर्न्स हैं। सो, मेरे घर में फ्रेम, बुक, कारपेट और डोर मैट पर हैं, right. You must have seen many plant and trees, how many of them can you name, write their names. आपने तो बहुत सारे प्लांट और ट्रीज देखे होंगे, आपको उनके नाम बताने हैं। हम्म, आप यहाँ लिख सकते हैं mango, neem, tulsi, peepal, rose, banana, lemon, marigold, right.
Are there any plant that you have heard but never seen, which ones? क्या आपने कुछ ऐसे प्लांट, कुछ ऐसे पौधे हैं जिसका आपने सिर्फ नाम सुना है, उन्हें देखा नहीं है? सो, आप यहाँ लिख सकते हैं apple, jasmine, orange, strawberry, pomegranate. अगर आपने कोई और प्लांट भी नहीं देखे हैं आप उसका भी नाम लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास आते हैं, फ्रेंडशिप विद अ ट्री। अब आपको इसमें एक पेड़ से दोस्ती करनी है। Lasting friendship. What trees is it? Ask someone elder if you don't know. अब आपको इसमें एक पेड़ से दोस्ती करनी है और उस वो किसका ट्री है अगर आपको नहीं पता तो आप बड़ों से पूछ सकते हैं। सो, आप यहाँ लिखेंगे this is a mango tree. Will you like to give your friend a special name? What will you name it? अब आपको अगर आप चाहें तो आप अपने दोस्त को, अपने पेड़ दोस्त को एक स्पेशल सा नाम दे सकते हैं। आप कोई भी क्यूट सा नाम दे सकते हैं जैसे पोपू, गोपू, राइट। नेक्स्ट जो हमारे पास है, does the tree bear flower और फ्रूट, विच वंस? सो क्या कोई पेड़ फ्रूट्स और फ्लावर दोनों उगाता है और अगर हाँ तो कौन सा होता है? इसमें आप लिखेंगे yes the tree bear flower और फ्रूट्स। और यहाँ पर आप लिखेंगे पपाया ट्री, क्योंकि जो पपाया ट्री होता है उस पर फूल भी होते हैं और फल भी होते हैं। How do the leave of the tree look? जो पेड़ की पत्तियाँ होती हैं वो कैसे दिखती हैं? यहाँ पर आपको एक ड्रॉ बनाना है क्यूट सा, एक लीव का यानी एक पत्ती का। Do animal live in the tree, which ones? क्या कोई जानवर पेड़ पर रहता है और हाँ तो कौन सा? आप यहाँ लिख सकते हैं the squirrel lives in the tree. जो गिलहरी होती है वो एक जानवर होती है और वो पेड़ पर रहती है, right. Draw the picture of your friend tree below and colour it. यहाँ पर आपको अपने दोस्त पेड़ की पिक्चर बनानी है, राइट। ये आप खुद कर सकते हैं। एंड यहाँ आपका चैप्टर फिनिश होता है। एंड अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.